कि नाइडेरियंस की कॉमन एग्जैम्पल्स के अंदर आ जाता है सबसे पहले तो मोस्ट कॉमन जो है वो हाइड्रा है हाइड्रा फ्रेश वाटर में रहता है और यह सिरफ पॉलिप की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है इसके अंदर जो है मेडूसा नहीं होती और अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन भी नहीं होती यह जैस्ट खुदी बडिंग के जरीए से रिप्रिड्यूस करता है और यह आप देख सकते हैं कि इसकी एक सिलेंडर लाइक बॉड़ी है और यहां पर इसका उपर टिप के उपर माउथ है और माउथ के इर्द गिर्ज है यह काफी सारे टेंटिकल्स हैं और यह फ्रेश वाटर के अंदर आता है इसी तरह एक और जो है नाइडेरियन वो कॉम सब्सक्राइब और यहां पर देख सकते हैं कि यह काफी सारे चोटे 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 से टेंटिकल्स हैं जिनके मदद से यह फूड अप्टेन करता है उसके मकाबले में यह जो है यह गोनोजाइड है और यहां पे इसके अंदर आपको छोटी चोटी सी जैली फिश बनती वी नजर आ रही हैं जो यहां से बाद में निकल के यह बाहर रिलीज हो जाती है यह दोनों जो है माइक्रोसकोपिक होते हैं स पानी के ओपर तैर रहे होते हैं इसके ओपर यह गुबारे की तरह का स्ट्रक्चर होता है जिसको हम फ्लोट कहते हैं और इसके अंदर हवा भरी होती है और यह पानी के अंदर तैर रहे होते हैं और इसके यह टेंटिकल्स नीचे लटके वे होते हैं और यह कोई फिश वखेरा को पकड़के उसको खा सकते हैं काफी सारे मुक्तलिफ किसम के जोईट्स इस तरह मिल जुलकर कोलोनी बना कर रह होते हैं इसके अलावा एक और और वालिप जिसको हम कहा सकते हैं वह एक्टीनिया या सीनामनी है सीनामनी जो होती है यह सिलंड्र कल बॉड्ड बॉड्डी है और यह आम तोर पर नीचे बेहरे किसी पत्त्र गयरा के साथ जुड़ी होती है दर्मयान में यहां पर इसका ही होती और इसकी जो डाइजस्टिव कैवेटी है उसके अंदर जिलियां होती हैं पर्दे नुमा साखते हैं जिनको हम मिजेंटरीज कहते हैं गैस्ट्रू आस्कुलर कैवेटी या इंटरॉन के अंदर मिजेंटरीज मौजूद हैं इसके अलावा एक बहुत ही मशूर यहाँ पे च्छोटे-च्छोटे से आपको सुराखे दो लंब ay lay li मेरत में चोटे छोटे सब्सक्राइब छ OH ho झाओ le ये आम तोर पे बहुत बड़ी तदाद में कई दफ़ा एकठे रह रहे होते हैं जिस तरह आप यहां पे देख सकते हैं कि ये एक बहुत बड़ी सी पानी के अंदर चटान है एक जजीरा बनाया हुआ है और ये सारे जो हैं कॉरल्स आपस नमिल जुल कर रह रहे हैं कॉलॉनिस की फॉर्म में रहते हैं और इनके शेल कैल्शम कार्बोनेiT के बने बें सकते हैं में काल्शम कार्बॉनेेट के ल हम पता हैं कोरल मर जाते हैं तो उसके उपर नई लेयर चौक की डिपॉजिट होती है और उसके अंदर नए पॉलिफ्स जो है वो रहना शुरू कर देते हैं और यह आम तोर पे ट्रॉपिकल वाटर के अंदर यानि के जो यह हमारे सिरी लंका इंडोनेशिया या फ्लोरिडा वगारा के पानियों के अंदर यह पाई रहते हैं और जिस जगह पे यह रहते हैं आम तोर पे वहां पे बहुत सारी डावर्स किसम्की मझलियां वगारा भी आपको नाजर आएंगी यहां पर आप देख सकते हैं कि खुबसूरत यहां रंग बरंगी मश्लियां रहेंगी यहां पर आप दौर पे उन्ही लाकों से टॉपिकल रीजिन्स से आई होती हैं और यहां पे कॉरल्स बहुत सारे मुख्तलिफ किसम के रहते हैं थैंक यू